कश्मीर में होने वाले G20 की बैठक से पहले सुरक्षाबल काफी अलर्ट पर हैं यही कारण है कि इन दिनों पूरे जम्मू कश्मीर में एंकाउंटर हो रहे हैं जम्मू के अलाके में भी लगातार हमले की कोशिश करके आतंकी माहौल खराब करने में जुटे हैं सुरक्षाबल अलर्ट पर हैं और पाकिस्तान की हर साजिश का वो करारा जवाब दे रहे हैं पीओके के जरीए अतंकी लगातार हमले की कोशिश कर रहे हैं ऐसे हम आपको वो रूट बताने जा रहे हैं जहां से घुसपैट की कोशिश हैं पियोके के दूधी नियाल लॉंच पैड रूट से कैथन वाली फोरेस्ट से मागम फोरेस्ट से कुपवारा आतंकी आ सकते हैं पियोके के केल लॉंच पैड रूट से लोलाब घाटी से टाश्मा करलोपोरा से कुपवारा में गुस पैड का प्लान हो सकता है P.O.K. के नली रूट से होते हुए मंजी ओर्ट के रास्ते दंड सेर फॉरिस्ट के जरिये काला कोट से घुस पैट हो सकती है P.O.K. के कोट को तेरा रूट से होते हुए आतंकी बगला और काला कोट पहुँचने की फिराक में है पियोके के निकैल रूट से राजारी और पुंच में निकैल से भुधल होते हुए मंजी कोट के रास्ते घुस पैट हो सकती है पियोके के बदाल गाओ से आतंकी कस नाला होते हुए राजारी में घुस पैट की फिराक में है पियोके के बोई से आतंकी, सोन गली, गूर सैन, सुरन कोट होते हुए जम्मू कश्मीर में घुस पैट कर सकते हैं पियोके के खुईरे रटा से होते हुए आतंकी, मोहरा गैप से नौशेरा और सुन्दर बनी में घुस पैट कर सकते हैं आतंकी कश्मीर के शोपिया में घुसपैट करने के लिए हील काका के एरिया से पियोके से घुसपैट कर सकते हैं आतंकी गुरेज, माचिल, केरन सेक्टर, गुलमर्ग से आने के लिए उस्ताद पोश्ट रूट का इस्तमाल कर सकते हैं इन रूटों की खास तोर पर निगरानी सुरक्षावलू द्वारत की जा रही है यहां से आने वाले आतंकियों के लिए पता सुरक्षित रखा गया है और वो है जहन्नुम का ब्यूरर रिपोर्ट भारत तक झाल झाल